आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Student हमसे क्वेश्चन में बोला है following are various methods of animal breeding, line breeding, interspecific hybridization, out breeding, close breeding and cross breeding. हमें इनकी डिग्री ऑफ relatedness के हिसाब से अरेंज करना है, स्टार्टिंग फ्रॉम मोस्ट डिस्टेंट और लास्ट में आना चाहिए nearest according to relatedness between animals that are crossed. तो स्टूडेंट्स relatedness मतलब क्या होता है? ये होता है कि एक जो एक ऑर्गेनिज्म है वो दूसरे से कितना समान है, उसके कितना क्लोज है, हमें उसी डिग्री के बेसिस पे बताना है कि ऑर्डर बताना है कि कौन सा सबसे ज़्यादा डिस्टेंट है और कौन सा सबसे ज़्यादा क्लोजेस्ट है। तो स्टूडेंट्स एनिमल ब्रीडिंग जो होती है, जिसमें हम मेट कराते हैं दो ऑर्गेनिज्म को, वो दो टाइप की होती है, एक इनब्रीडिंग एक आउटब्रीडिंग। तो इनब्रीडिंग जो होती है वो रिलेटेड ऑर्गेनिजम्स के बीच में होती है, आउटब्रीडिंग होती है अनरिलेटेड ऑर्गेनिजम्स के बीच में। तो इनब्रीडिंग में हमारा यूज होते हैं क्लोजली, क्लोजली रिलेटेड एनिमल्स, ठीक है, उनके बीच में हमारी मेटिंग होती है। आउटब्रीडिंग जो होती है वो होती है अनरिलेटेड में और ये अलग-अलग टाइप की होती है। जैसे क्रॉस ब्रीडिंग की अगर हम बात करें तो ये होती है क्रॉस ब्रीड मतलब दो डिफरेंट ब्रीड्स के बीच में मेटिंग। इंटरस्पेसिफिक hybridization एक तरह की आउटब्रीडिंग है जिसमें हम दो डिफरेंट स्पीशीज को ही लेते हैं ब्रीड कराने के लिए आपस में। तो अगर हम इन ब्रीडिंग और आउट ब्रीडिंग को कंपेयर करें तो इन ब्रीडिंग जो है वो क्लोजली रिलेटेड हो गया, आउट ब्रीडिंग है वो डिस्टेंट रिलेटेड हो गया। तो स्टूडेंट्स ये जो आउट ब्रीडिंग हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है ये आउट क्रॉस से रिलेटेड है, जिसमें जो, अ, स्पीशीज होती, अ, जो हमारे ऑर्गेनिज्म होते हैं वो फोर टू सिक्स जनरेशन के लिए, अ, रिलेटेड नहीं होते हैं, यानी फोर टू सिक्स जनरेशन का इनमें गैप होना चाहिए, तभी वो दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ मेट कर सकते हैं। हमारा जो line breeding है ये भी एक तरह का क्लोज ब्रीडिंग ही होता है जिसमें सेम ब्रीड के ऑर्गेनिजम्स को ब्रीड कराया जाता है, जिनमें कुछ जेनेटिक सिमिलैरिटीज होती हैं। तो जाहिर सी बात है जो इन ब्रीडिंग वाले होंगे वो ज़्यादा नियर, अ, नियर, अ, नियरेस्ट रिलेटेड होंगे और आउट ब्रीडिंग वाले डिस्टेंट रिलेटेड होंगे, ठीक है। तो हमारा जो ए और डी है ये हमारा हो जाएगा इन ब्रीडिंग में और ये तीनों जो टाइप्स हैं ये आ जाएंगे हमारे आउट ब्रीडिंग में। तो सबसे कम सिमिलैरिटीज किन में होंगी? जो सबसे ज़्यादा दूर के रिलेट, अ, रिलेटेड होंगे, दूर सबसे ज़्यादा दूर के रिलेटेड कौन होंगे? आउट ब्रीडिंग वाले ऑर्गेनिज्म, जिनमें आउट ब्रीडिंग कराएंगे हम, जिनमें स्पीशीज ही डिफर कर रही है, यानी दो अलग-अलग स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म मेट करा रहे हैं। नेचुरली तो ये पॉसिबल नहीं है, बट हम कुछ ऐसे मेथड्स यूज करते हैं आर्टिफिशियली जिनसे हम दो अलग-अलग स्पीशीज को मेट करा सकते हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन हो जाएगा डिस्टेंट रिलेटेड, हमें सबसे पहले लिखना है, तो बी जो होगा हमारा वो सबसे पहले लिखेंगे हम, जिसमें आएगा इंटरस्पेसिफिक hybridization, फिर आएगा हमारा दो ब्रीड के ऑर्गेनिज्म।
जो अलग अलग ब्रीड से बिलोंग करते हैं, जिन्हें हम बोलेंगे क्रॉस ब्रीडिंग। फिर आएगा हमारा आउट क्रॉस या फिर आउट ब्रीडिंग, जिसे हमने क्वेश्चन में बोला है। आउट ब्रीडिंग क्या होता है, जिनमें हम कुछ जनरेशन्स का गैप लेते हैं बट उनकी सेम ब्रीड होती है, तो ये थोड़े बहुत तो रिलेटेड है ना, तो हमारा सिर्फ इनमें जनरेशन का गैप है बट ब्रीड सेम है, तो हमारा ऑर्डर हो जाएगा बी ई सी। फिर आएगा हमारे इनब्रीडिंग वाले, जिनमें आएगा line breeding और देन आएगा close breeding, तो A and D. Closely related जो होंगे वो प्योर इनब्रीडिंग वाले ऑर्गेनिज्म होंगे, तो ये सबसे ज़्यादा सिमिलर होंगे। line breeding भी एक तरह की सेम ब्रीड में ही हम मेटिंग कराते हैं, बट इनमें कुछ जेनेटिक सिमिलैरिटीज होती हैं, बट क्लोजली ब्रीडिंग जो होगा वो सबसे ज़्यादा रिलेटेड होगा, तो हमारा ऑप्शन हो जाएगा सेकंड ऑप्शन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।